नमस्कार, प्रणाम, मैं आदित्य गर्ग, आप देख रहे हैं inkhabar. आईपीएल, आज आईपीएल में उस मैच की बात करेंगे। आईपीएल में अब 2023 आईपीएल में अब तक करीबन चौवन मैच हो गए हैं, लेकिन वो दो टीम जो अभी तक नहीं टकराई है आज उसका मैच है। आपको बता दें कि चेन्नई और दिल्ली के बीच में आज मैच है, जहां पर चेन्नई की कप्तानी आपको महेंद्र सिंह धोनी करते दिखेंगे, वहीं पर जो दिल्ली है उनका कप्तानी आपको वार्नर करते दिखेंगे। लेकिन चौवन मैच होने के बावजूद भी अभी तक आईपीएल के इस सीजन में दिल्ली और चेन्नई नहीं भिड़ी है। लेकिन आज आईपीएल के पचपनवा मुकाबले में आज दिल्ली और चेन्नई जब भिड़ेगी तो मुकाबला बहुत मजेदार और टकरावदार होगा। आपको बता दें कि ये जो मैच है ये चेपॉक में होने वाला है, मतलब धोनी के गढ़ में ये मैच होने वाला है, जहां पर येलो आर्मी की एक बहुत बड़ी लहर चलती है, वहां पर और किसी का नहीं चलता है। और चेपॉक में हर टीम नहीं हरा पाती है चेन्नई को, चेन्नई का दबदबा रहता है रांची के चेपॉक के मैदान में। अब क्या है मैच का समीकरण और क्या होने वाला है, आइए आपको थोड़ी डिटेल में इस चीज को समझाते हैं। IPL 2023 में आपने अब तक लगभग सभी टीमों को टकराते देखा, कुछ को तो एक नहीं दो दो बार भिड़ते देखा, लेकिन चेन्नई सुपर किंग और दिल्ली कैपिटल्स की आज पहली मुलाकात होगी। ये दोनों टीम आज पहली बार आमने सामने होंगे और मौका भी देखिए कितना बड़ा है। ये भीड़ भी रहे हैं तब जब सिर पर प्लेऑफ की तलवार लटक रही है। कहते हैं कि दिल्ली दूर है, लेकिन आज देखिए कि दिल्ली दूर नहीं बल्कि चेन्नई के घर में है। उस उम्मीद के साथ कि जीत के साथ सुपर किंग के प्लेऑफ का गणित बिगड़ जाए, पर मैदान जब पीली जर्सी वालों का अपना हो तो क्या दिल्ली की उम्मीद परवान चढ़ेगी। चेन्नई के चेपॉक मैदान पर सीएसके और डीसी अब तक आठ बार आमने सामने हुए हैं, जिसमें सिर्फ दो बार ही दिल्ली कैपिटल जीत सकी है। इसमें भी आखिरी जीत चेपॉक पर उसने साल 2010 में जीत दर्ज की थी, मतलब बात अब काफी पुरानी हो चली है। आईपीएल की पिच पर दोनों टीमें ओवरऑल 27 बार टकराई और यहां भी पलड़ा चेन्नई सुपर किंग का ही भारी है। उसने 27 में से 17 मैच जीते और दिल्ली कैपिटल्स को 10 में जीत मिली है। वैसे इन सारे आंकड़ों के बीच दो बातें दिल्ली के लिए राहत देने वाली है। पहला ये कि इस सीजन चेन्नई की टीम ने चेपॉक पर पांच मुकाबले खेले हैं, जिसमें तीन जीते हैं और दो हारे हैं। और दूसरा ये कि दिल्ली ने भी टूर्नामेंट की शुरुआत भले ही लगातार पांच मैच हार से की हो, लेकिन उसके बाद यानी पिछले पांच में से फिर उन्होंने चार जीते हैं। इस तमाम आंकड़ों से साफ है कि प्लेऑफ के मिजाज से बेहद अहम इस मैच में कुछ भी हो सकता है। चेन्नई अपने घर में खेलते हुए हार भी सकती है और दिल्ली जीत भी सकती है। वैसे इस इनके हार जीत का पॉइंट्स टेबल पर क्या असर होगा वो भी देख लीजिए। चेन्नई की टीम अगर दिल्ली को हराने में कामयाब रही तो 12 में से 15 अंकों के साथ प्लेऑफ की टिकट के और करीब पहुंच जाएगी। नंबर दो की पोजीशन पर वो बनी रहेगी। लेकिन अगर दिल्ली ने चेन्नई को हरा दिया तो वो 11 मैच में 10 अंक लेकर अपनी उम्मीदों को जिंदा रखेगी। साथ ही अंक तालिका में सबसे निचले पायदान से थोड़ा ऊपर भी चढ़ जाएगी, जबकि हारने पर चेन्नई के 13 अंक ही रहेंगे और दूसरे स्थान पर ही रहेगी। तो समीकरण ऐसा है कि अगर चेन्नई जीतती है तो रहेगी उसी स्थान पे, लेकिन अपना प्लेऑफ्स का टिकट मजबूत करेगी, और अगर उधर दिल्ली जीतती है तो वो दो अंक और लेकर के आगे चढ़ने का कोशिश करेगी और प्लेऑफ के रेस में जाने की कोशिश करेगी। जो भी इस मैच से जुड़ा खबर होगा, इस जो भी इस मैच से जुड़ा अपडेट होगा आपके तक साझा करेंगे। तब तक देश और दुनिया से जुड़े तमाम खबरों के साथ बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए InKhabar.